हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी? I hope you all are fine. आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं T-Test के बारे में, how to find out the difference between the two means. ये तो हमने लास्ट वीडियो के अंदर भी कवर अप किया था, लेकिन वहाँ पे हमने कवर किया था कि दो मीन्स के बीच में डिफरेंस क्या होता है जब मेरे पास इंडिपेंडेंट सैंपल गिवन हो। यहाँ पे डिपेंडेंट सैंपल गिवन है। इन शॉर्ट हमने वहाँ पे उसको बोला था अनपेयर्ड टेस्ट, इसको क्या बोला जाएगा? पेयर्ड टेस्ट। तो विद एग्जाम्पल विद फॉर्मूलाज बात करते हैं कि कौन कौन से फॉर्मूलाज का और किस तरीके से आप लोग यहाँ पे यूज करोगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। Welcome to Gate Smashers, मेरा नाम है अंकित अरोड़ा। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे।
तो अब देखो T-Test का और किस तरीके से यूज हो सकता है उसके बारे में बात करते हैं। लास्ट वीडियो के अंदर हमने क्या देखा था कि हमारे जो सैंपल्स थे वो आपस में इंडिपेंडेंट थे, यानी कि एक सैंपल को किसी दूसरे सैंपल से फर्क नहीं पड़ रहा है। वहाँ पे हम T-Test को क्या बोलते थे कि डिपेंडेंट सैंपल नहीं इंडिपेंडेंट सैंपल है, जहाँ पे हमने डिस्ट्रीब्यूशन का नेम रखा अनपेयर्ड। ठीक है, एक तरह से कह सकते हो कि अनपेयर्ड टेस्ट के बारे में हमने बात की, जैसा कि फाइल का नेम भी मैंने आपको शो किया हुआ है। बट आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं डिपेंडेंट सैंपल के बारे में, है ना, कि अगर एक सैंपल दूसरे से डिपेंड करता है, और या फिर आप कह सकते हो कि पेयर्ड T-Test, जिसका एक बेस्ट एग्जांपल मैंने बताया था। अगर किसी स्टूडेंट को सुबह दो बजे कोई मेडिसिन दी गई, वापस से तीन बजे कोई दूसरी डोज दी गई, तो सेकंड डोज का एग्जैक्ट चेक करना कि उसके शरीर पे, उसकी बॉडी पे क्या इफेक्ट आया, which is clear exact value तो वो नहीं देगा ना, क्योंकि इस पहली मेडिसिन का असर भी तो उसके बॉडी पे रहेगा। तो ये डिपेंडेंट सैंपल्स की बात हो जाती है यहाँ पे। तो डिपेंडेंट के केस में देखो एक चीज हमेशा नोट करना, T-Test हमेशा एक ही चीज लेके जाएगा, वैल्यू तो ऑब्वियस सी बात है टी कैलकुलेटेड हम चेक करते हैं, लेस आ जाती है टेबुलेटेड वैल्यू से तो हम क्या देते हैं कि यहाँ पे एच नॉट, यानी कि हमारा जो है हाइपोथेसिस एक्सेप्ट हो गया। अदरवाइज अल्टरनेट हाइपोथेसिस, यानी कि जो क्लेम कर रही है कंपनी, मेडिसिन कंपनी कुछ भी, वो रिजेक्ट कर देते हैं हम लोग कि उसका क्लेम जो है वो गलत है। बट एक चीज हमेशा ध्यान रखना, मैंने आपको जैसे पहले लाइव क्लास के अंदर बताया था कि चार तरह के T-Test, चार तरह के क्वेश्चंस निकल के आ सकते हैं, उनके लिए मैंने आपको clearly direct diagram, direct formulas बता दिए कि इस टाइप का क्वेश्चन आए तो ये कर देना, इस टाइप का क्वेश्चन आए तो ये कर देना, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम थी हाइपोथेसिस में। समझता हूं कि आपकी लाइन का ये टॉपिक नहीं है, तो इसके लिए अगर आपको लग रहा है कि हाइपोथेसिस थोड़ा सा समझ से बाहर हो रहा है तो इतना सा भी कवर कर लोगे ना, एक से दो नंबर का अगर टेस्ट में आता है तो डेफिनेटली आप कवर कर लोगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला फॉर्मूला, अब ऑब्वियस सी बात है फॉर्मूलाज पे बात हो रही है, सिर्फ दो ही क्वेश्चन मैं आपको बताऊँगा, एक मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ, एक आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर दोगे। फॉर्मूला बेस्ड है, कोई मर्जी क्वेश्चन आ जाए, सारे के सारे फॉर्मूला बेस्ड है। कहता है कि T is equal to, यानी कि T की जो वैल्यू है वो किस पे डिपेंड करेगी अगर डिपेंडेंट सैंपल आ जाता है, that is mean of D multiplied by root N divide by S, where D is the difference mean. D मेरे पास यहाँ पे क्या है, डिफरेंस मीन निकल करके आता है।
अभी बताता हूं कि कैसे निकालना है। डिफरेंस मीन निकल के आएगा। N is the number of sample की जो मेरे पास सैंपल है, और S is the standard deviation of the sample. अब यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन किस तरीके से निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला हो जाएगा square root of summation of D minus mean of D whole square divide by n minus one, where n minus one is the degree of freedom. अब ऐसा मत सोचना कि हर जगह degree of freedom n minus one ही होगी, इससे जो अगली वीडियो आने वाली है वहां पे degree of freedom n minus two है। इसलिए हर फॉर्मूला हर क्वेश्चन के लिए मैं टॉपिक यहाँ पे अलग अलग से कर रहा हूँ ताकि फॉर्मूला एग्जैक्ट लगा दो आप, सीधा आपको आंसर मिले एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दिखाया गया, क्वेश्चन को समझते हैं पहले, फिर उसके बाद सॉल्यूशन करते हैं। कहता है कि medicine is given to five patients, पांच पेशेंट्स को मेडिसिन दी गई and the difference in their haemoglobin were recorded to be before drug and after drug. मतलब उसको कोई ना कोई मेडिसिन दी गई, ड्रग से पहले उसके बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन की मात्रा या संख्या कितनी थी वो चेक की, चेक कर ली गई पांच पेशेंट्स की, और ड्रग देने के बाद चेक की कर ली गई। उसके बाद कह रहा है is it is it reasonable to believe that medicine has no effect on the body. क्या ये कहना सच होगा कि मेडिसिन इफेक्ट कर रही है बॉडी पे या नहीं कर रही है, है ना, इफेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है मेडिसिन का, ये चेक हमें करना है। एक बार ध्यान से देखो, पांच पेशेंट्स का हमें डाटा दिया हुआ है, समझ आ रही है। ये ड्रग इसने पहले बिना दिए, जो इसके हीमोग्लोबिन की टेस्टिंग की, ये ड्रग देने के बाद क्या डाटा आपस में रिलेशन बना रहे हैं, डाटा आपस में कनेक्ट है, वो रिलेशन बना रहे हैं, इसका मतलब दूसरा डाटा पहले पे भी तो डिपेंड हो रहा है ना, कि मेडिसिन से पहले उसके बॉडी में हीमोग्लोबिन अगर 12 था तो बाद में 13 हो गया, मेडिसिन के बाद बढ़ गया। तो ऑन एन एवरेज हमें चेक करना है कि क्या इफेक्ट होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे T-Test का हम लोग यूज करेंगे because n is less than 30, और पूरी पॉपुलेशन का हमें स्टैंडर्ड डेविएशन भी गिवन नहीं है, ये भी कह सकते हो, दो ही तो रूल थे ना। तो सबसे पहले यहाँ पे आपने क्या करना है, जो भी दो डाटा आपको गिवन है, before drug and after drug, अब हम क्या करेंगे, इनका डिफरेंस निकालेंगे। ड्रग लेने के बाद कितना हीमोग्लोबिन आया, 13, तो 13 minus twelve that is 1, है ना, second value minus first, 14 minus 13 1, this is known as the difference, ठीक है, 14 minus 10 4, 13 minus 8 that is 5, और 16 माइनस 7 इज 9। तो ये डिफरेंस निकल के आया आफ्टर टेकिंग मेडिसिन, मेडिसिन लेने के बाद। अब कहता है कि डी में से उसी का मीन माइनस कर दो, तो पहले हम डी बार निकाल लेते हैं, that is summation of D, कितना है summation, 9 plus 5 14 plus 4 18 19 and 20। D की वैल्यू कितनी आ गई, 20 निकल के आ गई। तो D is equal to 20 divide by total sample तो 5 है ना, तो ये आ गया 4। अब डी माइनस में डी बार करते हैं तो 1 minus four is minus three, 1 minus four minus three, 4 minus four zero, 5 minus four one, 9 minus four five.
अब ये कहता है इसका स्क्वायर कर दो, क्योंकि हमें तो फॉर्मूला में नीड है। तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर ज़ीरो, वन का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। तो आंसर आया nine plus one ten, thirty five, thirty five plus nine that is forty four. ये निकल के आया। अब पहले आप स्टैंडर्ड डेविएशन पे बात करते हैं। स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला क्या था? ये रहा। स्टैंडर्ड डेविएशन कहता है कि स्क्वायर रूट ऑफ जो भी हमारा आंसर आया, कितना आया अभी एडिशन करने पे 44 निकल के आया, तो 44 divide by n minus one, यानी कि 5 माइनस वन is four, तो रूट इलेवन हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया, थ्री पॉइंट समथिंग, है ना। और एग्जैक्ट इसकी वैल्यू एक बार चेक कर लेते हैं कैलकुलेटर में, रूट इलेवन थ्री पॉइंट थ्री वन, तो यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू कितनी निकल के आई हमारी, थ्री पॉइंट थ्री वन। तो ये मेरे पास आंसर यहाँ पे निकल करके आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन का। अब लगाते हैं T-Test. T-Test क्या कहता है, ये टी की वैल्यू है, कहता है कि जो भी आपका डिफरेंस का मीन निकल करके आया था, क्या निकला था मीन हमारे पास, मीन हमारे पास निकला था फोर, यही निकला था ना, मीन की वैल्यू कितनी थी, yes four, minus multiplied by root of n, कितने सैंपल्स हैं फाइव, तो ये हो गया two point two three. Standard deviation की वैल्यू है थ्री पॉइंट थ्री वन, यानी कि आंसर आया four into two point two three divide by three point three one. Exact check कर लेते हैं एक बारी मल्टीप्लाई में, four multiplied by two point two three divide by three point three one, तो ये एग्जैक्ट वैल्यू निकल के आ रही है टू पॉइंट सेवन ज़ीरो। अब हमारी जो टी वैल्यू आई वो तो टू पॉइंट सेवन ज़ीरो है, बट एक चीज भी तो ध्यान रखो, ये हमारी टी कैलकुलेटेड वैल्यू है। कितनी वैल्यू I T calculated, two point कितनी थी, टू पॉइंट सेवन ज़ीरो। अब हमें चाहिए टी टैबुलेटेड वैल्यू। अब टैबुलेटेड वैल्यू कैसे, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस गिवन नहीं है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में क्या बताया, जब भी लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस नहीं है मतलब zero point zero five five percent है ना, और डिग्री ऑफ फ्रीडम यहाँ पे कितनी है फाइव माइनस वन फोर। तो टी टेबल के अंदर जो मैंने आपको पहले से प्रोवाइड की हुई है, तो टी टेबल के अंदर मेरे पास ये क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव, या चाहे मैं आपको एक बार स्क्रीन पे भी शो कर देता हूँ सो that clear हो जाए। आ, नहीं, मैं टी टेबल की वैल्यू, एक सेकेंड, टी टेबल की, चलो टी टेबल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। 0.05 और 4 डिग्री ऑफ फ्रीडम जो मैंने लास्ट फाइल के अंदर भी अटैच की हुई है, चाहे वहीं से देख लेना। वैल्यू आ रही है 2.776, वैल्यू आ रही है यहाँ पे वन सेकेंड 2.776। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर टी कैलकुलेटेड टी टैबुलेशन से अगर छोटा हो गया तो हमारा जो नल हाइपोथेसिस था वो तो एक्सेप्ट हो जाएगा।
नल हाइपोथेसिस एक्सेप्ट हो जाएगा। इसका मतलब वो क्या कह रहा था, is it reasonable to believe that medicine has no effect on the body, कोई भी इफेक्ट नहीं आ रहा, नल हाइपोथेसिस करेक्ट हो गया, है ना। तो ये हमारे पास था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, जहां हमें सिर्फ डाटा चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे मैं शो कर रहा हूं, मुझे कमेंट में आंसर देंगे इसका। कहता है कि 10 टेस्ट लिए by taken by the maths teacher and marks are scored by these. तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी हो गई, 10 हो गई, और in short degree of freedom मेरे पास कितना निकल गया, 9 निकल गया। डाटा हमारे पास पड़ा ही है। अब आप कहोगे सर ये क्या हुआ, ये कोई डिपेंडेंट सैंपल थोड़ी हुआ, क्यों डिपेंडेंट सैंपल नहीं हुआ? वो कह रहा है 10 test taken by the maths teacher, marks scored by these, 10th test are these. हमें ये बताना है कि is there any improvement और not, is there any improvement और नॉट। अब इंप्रूव कब से, कि पहले टेस्ट में 10 मार्क्स थे, अगले में हमारे पास 2 थे। इस क्वेश्चन के अंदर यहाँ पे 10 है, पहले टेस्ट के मार्क्स दे रखे हैं और 10th के मार्क्स दिए हुए हैं, बीच वाले किसी के भी नहीं दिए हुए। पहले टेस्ट में अगर इसने इतने मार्क्स लिए, 10th में इतने लिए, तो कितने क्या इंप्रूवमेंट करी? पहले टेस्ट में इतने और लास्ट में इतने, क्या इंप्रूवमेंट करी? मुझे कमेंट में आंसर देना, टी कैलकुलेटेड और टी टैबुलेटेड कौन कितना लेस आया और वैल्यूज भी बताना, ठीक है। तो फॉर्मूलाज आई होप मैं प्रोवाइड कर रहा हूं तो आपको अच्छे से हेल्प मिलेगी, स्पेशली जिनको हाइपोथेसिस टफ लग रहा था। तो एक सिंपल एग्जांपल से ही आपको टॉपिक क्लियर होगा। नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको एक क्वेश्चन, सिर्फ एक ही क्वेश्चन कराऊंगा फॉर्मूलाज पे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपको फॉर्मूला संभाल के रखने हैं हाइपोथेसिस के अंदर, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर जहां पे हम T-Test का दूसरा यूज देखेंगे, जहां पे कोरिलेशन के बारे में बात होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, सेम टाइम सेम जगह अगले दिन। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी तो क्वेश्चन जरूर करेंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर डेफिनेटली रिप्लाई करेंगे। Have a good day to all of you. Bye bye bye.